प्रदानमंत्रियां खड़े होते हैं कहते हैं नारेगा जैसी बेकार योजना मैंने कभी नहीं देखी नारेगा मन रेगा मन रेगा मन रेगा महात्मा गांधी योजना कल मैंने आश बंकरी मैं सोके रहे ये अच्छी लगी तो ऐसे थोड़ा मार दिजे हाता मार दिजे माद माद दिजे एक बार में ठीक के करतोा यूं आपको अगर अच्छी लगी मार दिजिए लोग मेरी उम्पर के बारे मैं कह सकते हैं मैं अधर्णिया राहूल जी से एक वर्स छोटा हूँ खड़के जी राहूल जी यहाँ पर सदन में नहीं है मैं उनसे एक वर्स छोटा हूँ उम्र में और मुलायन सिंध्य जी की पार्टी के कोई यहाँ नहीं है अखले स्यादों से एक वर्स छोटा हूँ एक जो दोनों की जोड़ी के बीच में मैं जो आ गया मुझे लगता है कि यह आपकी विफलता का एक बड़ा कारण हो सकता है कि लेकिन मैं आप सब को अमंतित करूंगा आप सब का प्यार और इसने है आप बोल सकते हैं कि क्यों मेरा नाम लगा अब इसलिए वह राहूं जी एक साल उनसे बड़े हैं अकले जी उनसे एक साल चोटे हैं उनके दोनों के बीच में वो है लेकिन आप एक बार एक बार आप अधिकार में आये हैं वहांके चीप मिनिस्टर बने हैं आपको बदाई देता हूँ लेकिन आप इस स्टैंडर्ड को मेंटेन करो चीप मिनिस्टर बनके जब आप उस खुर्ची पे बढ़ते हो उसी की गरिमा रखके आगे चलो मैं उसी की गरिमा की बात करने के लिए आया हूँ अध्यक्स आप उत्तर प्रदेश में आएं स्वागत होगा आप सबका उत्तर प्रदेश आदर्णिय प्रधान मंत्री जी के सपनों का प्रदेश होगा प्रस्टाचार मुक्त प्रदेश होगा दंगों से मुक्त प्रदेश होगा अराजकता और गुंडा गृदी से मुक्त प्रदेश होगा और उत्तर प्रदेश में हम विकास का एक एसाथ मॉडल देंगे कि उत्तरप्रदेश के नौजवानों को पलाइन नहीं करना पड़ेगा उत्तरप्रदेश में मातां और बहनों को अपनी सुरक्सा के लिए कहीं गुहार नहीं करना पड़ेगा और ये कारे वहाँ पर प्लारंब आप देखिए अवस्य और मैं आपको खास्तोर पर खड़के जी आप तो इहां पर नेता के रूप में हैं और हम आपको साधर आमन्तित करेंगे कि वहाँ उत्तरप्रदेश में आए और उत्तरप्रदेश में आप देखते रहिए बहुत कुछ बंदी होने जा रहे हुआ है बहुत कुछ वहाँ पर बंद होने जा रहा है अपर आ रहे हैं अभी उनसे में मिलूंगा चे केंडिडेट हैं वह आपके लिए लड़ाई लड़ते हैं सब के सब सब के सब नाम लड़ाई लड़ते हैं कहा है उनके नाम सब के सब नाम लड़ाई लड़ते हैं कहा है उनके नाम और एक और बात सुन लिए जिए आजकल एक व्यक्ति है जो पूरे हिंदुस्तान में गुजरात की बात करते हैं गुजरात को अगर किसी ने खड़ा किया है गुजरात को किसी ने खड़ा किया है गुजरात को अमूल दिया है गुजरात को दूद दिया है तो इस तरफ देखिए इन महिलाओं ने दिया है गुजरात की महिलाओं ने दिया है अगर आप युवा कार्यकर्टा से बात करें अगर आप महिला कॉंग्रिस के कार्यकर्टा के बात करें पहली बार वो कहने हैं कि भाई तेरे पार कोई और रास्ता है ऐसी मशीन लगाऊंगा इस साइड से अलू घुसेगा उस साइड से सोना निकलेगा इस साइड से अलू डालो उस साइड से सुना निकालो इसी में मैं तिवारी का कर्जा चुका कि अपने पापों का प्राइशित पूरा करूगा इतना पैसा बनेगा आपको पता नहीं होगा क्या करना है पैसे का और मस्तुमें कि एस करेंगे